सब को लगता है कि आपने जिन्दगी की डोर अपने ही हातों में होनी चाहिए, पर ये तभी संबह हो है, जब आपका खुद पर नियंतरन हो, जब आप अपने लिए कुछ नियम बनाते हो, और उसी नियमों के चोकट में रहते हो, अपना दायरा समझते हो, जिन्दगी में च चिंताएं हैं बढ़ती, तभी तो जिवन में खुशिया नहीं आती, उमिदे इतने भी ना रखो कि पूरी ही ना हो पाए, पाने की प्यास इतनी भी ना रखो कि अधुरी ही रह जाए, मुश्किल तो सब कुछ है, पर ना मुम्किन नहीं, कोशिश और धीरज, दोनों सफल पहुंचाते हैं, हालातों से डर कर हमेशा हार ही मिलती है, इसलिए हमेशा हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, तकलिपों से भाग कर जीत हासिल नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, अपनी आच्छाई पर इतना भरोचा रखो कि जो भी आपको खोएगा, एक जिन जरूर रोएगा, रिष्टा जो भी हो मजबूत होना चाहिए, मजबूर नहीं, जिन्दगी एक चक्रविव है, इसमें दिन पर दिन फस्ते ही जाना है, सुखदुख के रंगों में ढलके, कुछ अपने हिसाब से, तो कुछ वक्त के हिसाब से जीना ही है, जीवन में जो हो गया, उसे तो बदल नहीं सकते, पर जहां हूँ, वहां से बदलने की कोशिश कर सकते हो, जीवन का किंती तोफा है समय, जो हर किसी को अपने आपको देना चाहिए, हर कमी जरूरी है जीवन में, आगे बढ़ने के लिए, जिन्दगी बड़ी अजीब है, इसे समझना भी है और जीना भी है, जिन्दगी एक सफर है और हम उसके मुसाफिर, पानी चाहे मिट्टी के बरतन में रखो या चांदी के, उसकी शितलता बरतन की सुन्दरता पर निर्भर नहीं करती, उसी तरह बुद्धी की सुन्दरता, शरिक की सुन्दरता पर निर्भर नहीं करत मुसिबतों की आंधिया चलती है आसुओं की बरसात होती है जिन्दगी में दिन और रात इसी तरह होती रहती है जिन्दगी को मिठा बनाना है तो सही वक्त पर कड़वे गुंट पीना जरूरी होता है जब वक्त गुजर जाता है तो बस यादे रह जाती है इसलिए जी लो हर एक लम्हा कुछ लोग ऐसे भी होते है जो इशारों से दूसरों की विचारों को दबा देते है जरूरी नहीं कि बीमार होने की बज़े बीमारी ही हो कई लोग दूसरों की खुशियों को देखके भी बीमार हो जाते है एक आइना ही है जो सच्चा साथ निभाता है क्योंकि हम जब रोते हैं न तो वो कभी हस्ता नहीं है मिलने को तो बहुत लोग मिल जाते हैं जिन्दगी में पर हजार गलतियों को माप करने वाले और सच्चा प्यार करने वाले माबाप नहीं मिलते कभी कभी लोग भेतर की तलाश में भेतरीन खो देते हैं